write the number that comes after after बोल रहा है इसका मतलब है कि इसके बाद वाली संख्या number आपको लिखना है what comes after eight eight के बाद क्या आएगा nine आता है है ना what comes after four after four four five what comes after six seven है ना तो आपको इसको बाद की संख्या लिखनी है next question है आपका write the following number that comes before before means पहले है ना तो यहां पे देखिए five दिया हुआ है blank आपको पहले दिया हुआ है पहले दिया हुआ है मतलब आपको इसके पहले की संख्या लिखनी है तो five से पहले क्या आता है four है ना देखो count करो four five two से पहले क्या आता है one है ना बागी आप करेंगे ठीक है next question is circle the greater group greater means जो बड़ा है ना उसको आपको circle करना है ठीक है तो देखिए कौन सा है यह देखिए one two three four five five ball का group है यहां पे one two three ball का group है तो five ज्यादा बड़ा balls ज्यादा है यह three balls ज्यादा है तो five ball ज्यादा है आपको क्या करना है इसको circle करेंगे ठीक है यहां भी देखिए one two three four butterflies here और यहां पे one two three four five six butterflies तो four ज्यादा हुआ है कि six butterfly तो six butterfly ज्यादा है तो इस group को आपको circle करना है यह ना add by drawing lines आपको यह addition करना है लेकिन आपको यहां पे draw करके करना है तो यहां पे देखिए two है तो one two plus one है one अब इसको count करेंगे one two three similarly यहां भी same way question दिया हुआ है बसको आपको यह lines जो draw किया हुआ है इसे आपको count करके आपको यहां पे लिखना है subtract by drawing lines यहां पे आपको क्या करना है subtract करना है यहां पे हम तीनों को क्या कर रहे थे counting में जोड रहे थे यहां पे हमें क्या करना है घटाना है तो यहां पे देखिए one two three four five six seven दिया हुआ है इसमें आपको three minus करना है three minus means यह आप three cut कर दीजे अब आपके पास कितनी lines है one two three four four यहां पे देखिए one two three four five दिया है यहां पे one two three four lines आपको क्या करना है cut करना है आप यहां पे one two three four lines cut कर दिया how many lines are left is left only one ठीक है यह इसी तरीके से आपको यहां भी two lines cut करके count करना है जो आपका left है वो आप यहां पे लिखेंगे यह आपका add vertically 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 मतलब होता है खड़े नीचे उपर ठीक है और subtract vertically है ना तो देखिए four में zero zero कुछ नहीं होता है तो four में अगर हम plus zero कर रहे है तो हमारा answer क्या आएगा four ही आएगा है ना six और two तो यहां भी आपको add करना है तो six में two जोड़ेंगे six और seven eight यहां पर आपको यह बाकी सब addition आप लाइन से draw करके करेंगे या आपको finger में count करना आता है तो आप इस तरीके से यह तीनों question solve करेंगे subtract vertically तो यहां पर देखिए nine है यहां पर five है यहां पर अगर आप line draw करते है one two three four five six seven eight nine और कितना take away करना है तो one two three four five तो how many nine lines are left one two three four four इसी तरीके से यह तीनों चारों subtraction आपको और addition आपको करना है this is your homework